हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल study IQ premium में। आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। और आज हम लेने वाले हैं CRPF Paramedical Safai Karmchari का पार्ट इलेवन, और इसमें हम लेने वाले हैं टेन प्लस क्वेश्चन जो कि आपके सभी सफाई कर्मचारी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं अपनी वीडियो को। और अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और Telegram चैनल के साथ ज़रूर जुड़ जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। देखिए प्यारे बच्चों, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, एक सफाई कर्मचारी को किस प्रकार के जोखिम या संकट का सामना करना होता है? तो जोखिम से मतलब है कि वो किस प्रकार के जोखिम में रहता है, मतलब वो जो आपके गवर्नमेंट द्वारा उसका जोखिम जो होता है किस कैटेगरी में वो रखा जाता है एक सफाई कर्मचारी को। तो देखिए ए ऑप्शन दे रखा है कम जोखिम लो रिस्क में, बी माध्यम जोखिम मॉडरेटर रिस्क में, या सी भारी जोखिम हाई रिस्क में, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको टिक करना है कौन से रिस्क में रखा जाता है आपके सफाई कर्मचारी को। तो देखिए बच्चों, आपका आ चुका है आंसर, जो मध्य जोखिम मॉडरेटर रिस्क में आपके सफाई कर्मचारी को रखा जाता है। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन से जोखिम में रखा जाता है तो मॉडरेटर रिस्क में आप रखेंगे। ठीक है, तो याद रखेंगे। चलते हैं, अगला क्वेश्चन आ चुका है, कोविड नाइन्टीन के बाद अस्पताल में सफाई कर्मचारी के लिए डैश दस्ताने दिए जाते हैं। तो जो कोविड नाइन्टीन के बाद जो आपके दस्ताने दिए जाते हैं सफाई कर्म कर्मचारियों को, वो कौन से किस प्रकार के दस्ताने आपके दिए जाते हैं? तो देखिए लेटेक्स दस्ताने बी ऑप्शन में दे, दे रखा है, नाइट्रिल दस्ताने, या सी ऑप्शन में ए और बी दोनों, या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको टिक करना है। तो देखिए बच्चों, इसमें जो कोविड नाइन्टीन के बाद जो अस्पतालों में दस्ताने दिए जाते हैं, ये जो दस्ताने होते हैं नाइट्रिल दस्ताने होते हैं। ठीक है, इनको आप जरूर ध्यान रखेंगे। जो नाइट्रिल दस्ताने होते हैं आप सामने इस चित्र में देख पा रहे हैं, इनको नाइट्रिल दस्ताना कहा जाता है। ठीक है, तो याद रखेंगे जो कोविड नाइन्टीन के बाद अस्पतालों में सफाई कर्मचारी को जो दिए जाते हैं वो नाइट्रिल दस्ताने होते हैं। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, मुर्दाघर के कर्मचारियों को कौन सी पीपीई किट अनुसूचित की जाती है जब वह शव को ले जाते हैं या शव को जलाते हैं? तो इसमें पूछ रहा है कि कौन सा जो जब सबको जब मृत शरीर होता है हॉस्पिटल में उसको जब ले जाते हैं तो उनको कौन सी किट जो है मुहैया कराया जाता है। ठीक है, पीपी किट में कौन सी सुविधाएं दी जाती हैं? चेहरे ढाल और काले चश्मे, मास्क या जूते, दस्ताने, कबरल या गाउन, या संपूर्ण पीपीई किट। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, उनमें से क्या सही होगा। तो देखिए प्यारे बच्चों, इसका राइट आंसर जो होना है संपूर्ण पीपी किट। जो मुर्दाघर में जो कर्मचारी होते हैं जब वो सबको ले जाते हैं या जलाने के लिए ले जाते हैं तो उनको जो किट दी जाती है वो संपूर्ण किट दी जाती है। जो भी किट में आपका सामान होता है तो उसको संपूर्ण किट को दिया जाता है आपके मुर्दाघर में रहने वाले और सबको ले जाने वाले कर्मचारियों को। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे आप, ऐसे ही क्वेश्चन आपके कर्मचारियों सफाई कर्मचारी के लिए बनते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, मुर्दाघर के कर्मचारियों को डैश पीपीई किट अनुसूचित है।
जब वह डेड बॉडी निगरानी कर रहे हों। जब वह डेड बॉडी जो भी मृत शरीर है उसकी निगरानी पर लगे हुए हैं और उसकी जो मुर्दाघर में जो निगरानी करी जाती है उनको जो अनुसूचित की जाती है, तो वो पीपी किट में कौन सी सुविधाएं उनको दी जाती हैं, ये आपसे पूछ रहा है। तो देखिए राइट आंसर देखेंगे इनमें से कौन सा होगा। तो देखिए बच्चों इसका राइट आंसर जो होने वाला है option A N ninety five mask और दस्ताने, ये आमतौर पर उनको दिए जाते हैं जो देखभाल में रहते हैं, ठीक है। मुर्दाघर में जो अनुसूचित किए जाते हैं ये एन नाइन्टी फाइव और मास्क इनके लिए ज़रूरी होते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सफाई कर्मचारी की सुरक्षा और परिशोधन की सुविधा के लिए जूतों में डैश के कपड़े का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें पूछ रहा है कि जो सफाई कर्मचारी जूते उपयोग करते हैं तो सफाई करते समय उन जूतों में जो उपयोग किया जाता है उनमें कौन सा कपड़ा यूज़ किया जाता है, तो ये पूछ रहा है। इसमें ऑप्शन दे रखा है सूती के कपड़े कॉटन के, बी लाइनोन, या सी अभेद्य कपड़े इम्पेरिबल फैब्रिक के, या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको इनमें से टिक करना है कि कौन सा कपड़ा है जो आपके सफाई कर्मचारी जो यूज़ करते हैं उनमें कौन सा कपड़ा आपका यूज़ किया जाता है, तो यही आपको बताना है। तो बच्चों आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ऐसे ही वीडियो रोज़ पाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे समय समय पर आपको एग्ज़ाम से अपडेट किया जाता है और जो आपके एग्ज़ाम की तैयारी है बड़े सटीक तरीके से कराई जाती है। तो हमारे चैनल के साथ आप ज़रूर जुड़ जाएं अगर आप अभी तक आप नहीं जुड़े। देखिए आंसर आ चुका है आपके सामने, सी ऑप्शन का राइट आंसर होगा अभेद्य कपड़े। जो इम्पेरिबल फैब्रिक होता है वो जो है और जो जूते सफाई कर्मचारी यूज़ करते हैं इसमें जो है अभेद्य कपड़े इम्पेरिबल फैब्रिक का प्रयोग किया जाता है। तो आप ज़रूर ध्यान रखेंगे जो सफाई कर्मचारी अपने जूते में जो कपड़ा यूज़ करते हैं वो अभेद्य कपड़ा होता है, ठीक है। हिंदी में आप अभेद्य कपड़ा और इम्पेरियल फैब्रिक अंग्रेजी में कहेंगे, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन आ चुका है आपकी स्क्रीन पर। Holding area waiting area staff को डैश प्रकार की पीपी किट दी जाती है। तो ये पूछ रहा है जो होल्डिंग एरिया होता है जहाँ पे सामान को इकट्ठा किया जाता है या कोई भी व्यक्ति को ठहरा कर रखा जाता है, या वेटिंग एरिया आप कह सकते हैं जहाँ पे व्यक्तियों को रोक कर रखा जाता है, तो उस स्टाफ को जो वहाँ पे देखभाल में होते हैं तो उनको किस प्रकार की पीपी किट मुहैया कराई जाती है। तो ऑप्शन दे रखे हैं N ninety five respirator mask और दस्ताने, single layer medical mask, triple layer medical mask और double layer medical mask. Right answer आपको टिक करना है। देखिए ऑप्शन आपके सामने आ चुका है, A option N ninety five respirator mask और दस्ताने। जो आपके होल्डिंग एरिया और वेटिंग एरिया में स्टाफ जो लगा होता है, जो देखभाल के लिए स्टाफ लगा रहता है, तो उनको जो आपके जो किट में मुहैया कराते हैं सामान, तो उनमें N ninety five respirator mask और दस्ताने आपको मुहैया कराए जाते हैं, ठीक है। ये आप ज़रूर ध्यान रखेंगे कौन कौन सा सामान कहाँ कहाँ पे यूज़ कराया जाता है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चल लेते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए अगला क्वेश्चन आ चुका है, कब राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग एन सी एस के का गठन किया गया था? तो देखिए ऑप्शन दे रखे हैं आपके सामने, बारह अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे, बी बारह जनवरी उन्नीस सौ पचानवे, या सी बारह अक्टूबर दो हज़ार चार, या डी कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, इनमें से कौन सा राइट आंसर आपका होने वाला है। तो कब किया गया था आपके राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग का गठन, ये आपको बताना है। बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से। देखिए बच्चों, आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि यहाँ पे बड़ी ही मेहनत से आपके लिए ये वीडियो बनाई जाती है और क्वेश्चन लाए जाते हैं, तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। तो देखिए आंसर देख लेते हैं, इसका राइट आंसर होने वाला है आपका ए ऑप्शन बारह अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे। जो राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग का गठन किया गया था ये आपका बारह अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को किया गया था। तो आप ज़रूर ध्यान रखेंगे कि आपकी सफाई कर्मचारी आयोग का गठन कब किया गया था, बारह अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को। तो बच्चों अभी जो आपने हमारी वीडियो जो देख रहे हैं ये जो है आपके सफाई कर्मचारी के लिए स्पेशल चलाई गई है, तो आप जो भी बच्चे आपके साथ पढ़ते हैं उनको ज़रूर शेयर करें वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, एक अपशिष्ट संग्रह को जाना जाता है। अपशिष्ट संग्रह ये सफाई कर्मचारी को बोल रहा है, तो उसको क्या जाना जाता है एक प्रकार से? तो ए ऑप्शन में दे रखा है कचरा उठाने वाला आदमी, या बी कचरा फेंकने वाला आदमी, या सी ऑप्शन डस्टबिनर, या डी उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, इनमें से एक अपशिष्ट जो संग्रहक होता है, सफाई कर्मचारी जो होता है, उसको किन नामों से जाना जाता है। तो राइट आंसर आपको इनमें से चारों में से बताना है कौन सा होगा राइट आंसर। बच्चों अभी ने अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंडों के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे बड़ी ही मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाई जाती है और बड़े ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए डेली आपके लिए कराए जाते हैं। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथियों के साथ ज़रूर पहुंचाएं। चलिए बताइए अपना राइट आंसर कौन सा होने वाला है इसमें। देखिए राइट आंसर होगा इसका उपरोक्त सभी। जो एक अपशिष्ट संग्रहक होता है, सफाई कर्मचारी होता है, उसको कचरा उठाना, कचरा फेंकना और डस्टबिनर के नाम से आप जानते हैं। ठीक है, तो ज़रूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अस्पताल में किस स्थान पर उच्चतम सफाई स्तर की आवश्यकता होती है? तो ये पूछ रहा है जो हॉस्पिटल्स होते हैं उनमें जो उच्चतम सफाई स्तर की आवश्यकता होती है तो किस जगह पर होती है? ए ओपीडी ब्लॉक में, बी स्वागत क्षेत्र में, या प्रतीक्षालय रूम में, या डी आईसीयू में। तो राइट आंसर आपको टिक करना है कहाँ पे ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है सफाई। तो देखिए इनमें से चारों ऑप्शन में से आपको बताना है, तो कौन सा राइट आंसर होगा इसका।
कमेंट में आंसर ज़रूर देना है और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और कितने क्वेश्चन आप सही कर पा रहे हैं ये आपको ज़रूर बताना है। तो देखिए बच्चों, इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी आईसीयू। देखिए अगर आईसीयू इसमें ऑप्शन में नहीं मिलता है आपको तो फिर दूसरे नंबर पर आप प्रतीक्षालय रूम को ज़रूर लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपका प्रतीक्षालय रूम आता है उच्चतम सफाई के स्तर में, ठीक है। आप ज़रूर ध्यान रखेंगे, अगर आपको ऑप्शन में आईसीयू नहीं दिया हुआ है उस अवस्था में आप प्रतीक्षालय रूम टिक करेंगे आंसर में, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे आप, अस्पताल में किस स्थान पर उच्चतम सफाई स्तर की आवश्यकता होती है, फर्स्ट नंबर पर आईसीयू और उसके बाद आता है आपका प्रतीक्षालय रूम, वेटिंग रूम जो होता है। तो चलिए अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आपका, झाड़ू बना होता है। तो देखिए इसमें झाड़ू जो बना होता है ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, कौन कौन से इनमें से जो झाड़ू के प्रकार हैं इनमें से बन बना सकते हैं। तो देखिए ए ऑप्शन है नारियल के पत्ते से आप बना सकते हैं, बी ताई पत्र जो ताड़ का पत्ता होता है उससे आप बना सकते हैं, या सी ए और बी दोनों से बना सकते हैं, या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, इनमें से कौन सा राइट आंसर आपका होने वाला है। तो बच्चों बताइए कौन सा होगा इसका राइट आंसर। झाड़ू के किन पत्तों से आप बना सकते हैं, तो ये पूछ रहा है इसमें। तो देखिए बच्चों इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी, ए और बी ये दोनों ही सही होंगे इसमें। जो आपका नारियल का पत्ता होता है या ताड़ का पात्र होता है, ताड़ का पत्ता जो होता है, उन दोनों से ही आपकी जो झाड़ू है बनाई जा सकती है, ठीक है। आप ध्यान ध्यान रखेंगे कि ये दो पत्ते जो हैं, नारियल का पत्ता और एक ताड़ का पत्ता, इनसे आपकी झाड़ू बनाई जा सकती है। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ऐसी ही वीडियो रोज़ पाने के लिए। और हमारे Telegram चैनल के साथ ज़रूर जुड़ जाएं, क्योंकि वहाँ पे सभी प्रकार की हम वीडियो से संबंधित पीडीएफ और एग्जाम से संबंधित जानकारी समय समय पर आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही क्वेश्चनों के साथ, और जुड़ जाइए, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कर दीजिए वीडियो को और चैनल को subscribe कर दीजिए। कमेंट में आंसर ज़रूर बताएं कि आप कितने सही कर पाए हैं इस सीरीज़ में। तो कैसी लग रही है आपको सीरीज़ ये ज़रूर बताएं, और मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।